Hello everyone, I am Parth. I am a NEET All India ranker with All India rank of 223. आज की वीडियो में हम द living world के साथ इस बढ़िया सी हैक शॉट सीरीज का शुभारंभ करने वाले हैं, जिसमें कि हम एक एक चैप्टर को 15 से 20 मिनट में रिवाइज करेंगे और ऐसे रिवाइज करेंगे जैसे कभी रिवाइज कराया नहीं गया है यूट्यूब की हिस्ट्री में। एक एक पॉइंट मैं आपका NCERT का कवर करा दूंगा और आपको बिल्कुल दिमाग में फिट हो जाएगा, ये मेरी गारंटी है। ये मेरे Biohack के नोट्स हैं जिनके थ्रू मैं रिवाइज करा रहा हूँ। ये मैंने फ्री में दे रखे हैं। इसकी मैंने बुक भी एक बना करके, लाइक अगर तुम खरीदना चाहो तो तुम मेरे तुम अमेजॉन, फ्लिपकार्ट या मेरी वेबसाइट से खरीद सकते हो। ये बहुत ही इफेक्टिव नोट्स हैं और जिसमें कि तुम्हारे को एक एक point of NCERT in the form of question form में यहाँ पे मिल जाएगा, जो कि एमसीक्यू नहीं बल्कि true false, fill in the blank, one word तरीके के क्वेश्चंस होते हैं, जिनसे कि हमारी रिकॉल कैपेसिटी बढ़ती है, क्योंकि एमसीक्यू में उतना रिकॉल नहीं हो पाता, लेकिन यहाँ पर तुम्हारा एक्टिव रिकॉल हो रहा होगा, जो कि एक मॉडर्न साइंटिफिक टेक्निक है पढ़ाई करने की। तो स्टार्ट करते हैं आज, आज का सेशन। ये पीडीएफ आपको मेरे telegram channel पे मिल जाएगी और इस बढ़िया सी सीरीज का शुभारंभ करते हैं पूरे जोश के साथ। तो शुभारंभ जब भी करते हैं तो किसी भी चीज़ का तो हमारे गणेश जी का नाम लिया जाता है, तो श्री गणेश करते हैं हम इस खूबसूरत सी सीरीज का। तो let's go. The first question is dash is the Darwin of twentieth century. कौन है? Ernest Mayr. Ernest Mayr was born at कहां पर? जर्मनी या इंग्लैंड? और जर्मनी इंग्लैंड में भी कहां पर पैदा हुआ था? कैम्पटन में पैदा हुआ था दोस्त, जो कि कहां पे था? जर्मनी में था। एक एक पॉइंट यहाँ पे रिवाइज हो रहा होगा। मैं आपसे कहूंगा कि अगर आप हो सके तो NCERT पढ़ के आओ, वरना नो प्रॉब्लम, आप बस सुनते जाओ ध्यान से जो मैं आपको बोल रहा हूँ। मैं आपसे यहाँ पे पूछ रहा हूँ क्वेश्चन, कोशिश करो कि आप रिकॉल करो जो मैं पूछ रहा हूँ, उसका आंसर देने की कोशिश करो। और अगर नहीं आ रहा है आंसर कोई बात नहीं, बस याद रखो कि मैंने जो बोला है वो क्या था, क्योंकि NCERT का पूरा टेक्स्ट है, NCERT से लिया गया है only. Third question, Ernest Mayr is known for, किस चीज के लिए अर्नेस्ट मेयर जाने जाते हैं? उन्होंने क्या दिया था? स्पीशीज की डेफिनेशन दी थी, बायोलॉजिकल स्पीशीज की डेफिनेशन दी थी। Increase in dash and dash are twin characteristic of growth. क्या चीज? Mass and number. Growth and reproduction are mutually exclusive in, किसके अंदर होता है mutually exclusive? Higher plant and animals के अंदर। लिविंग ऑर्गेनिज्म ग्रो इंट्रिंसिकली या एक्सट्रिंसिकली? अंदर से बढ़ते हैं या बाहर से बढ़ते हैं जी? तो अपन लोग अंदर से बढ़ते हैं, intrinsically. Growth is a defining property of living organism. क्या हम डिफाइन कर सकते हैं कि भैया केवल ग्रोथ जिसमें हो रहा है वो लिविंग ऑर्गेनिज्म होगा? ऐसा होता है क्या? बिल्कुल नहीं होता है। पहाड़ भी ग्रोथ करते हैं, ठीक है, तो सैंड मोल्डर्स भी ग्रोथ करते हैं, तो वो लिविंग ऑर्गेनिज्म तो नहीं है, तो इसका मतलब डिफाइनिंग प्रॉपर्टी नहीं बोल सकते। अगला question, reproduction is a defining property of living organism. Answer is false. Dash in dash true regeneration is seen, किसके अंदर ट्रू रीजनरेशन हमें मिलता है? आंसर इज प्लेनेरिया के अंदर। Fragmentation is seen in dash dash and dash, किन किन के अंदर हमें फ्रेगमेंटेशन मिलता है? Fungi, filamentous algae, protonema of mosses में, ठीक है।
In dash growth is synonymous with reproduction. किसके अंदर होता है सिनोनिमस? यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म के अंदर। Dash and dash don't reproduce, कौन लोग रिप्रोड्यूस नहीं करते हैं? तो ये NCERT का डेटा है, एज इट इज याद होना चाहिए लाइन कि म्यूल्स जो होते हैं, म्यूल्स और sterile worker bees. Define metabolism. Metabolism की डेफिनेशन क्या होती है? Sum total of all chemical reaction occur in our in our body is called metabolism. An isolated metabolic reaction outside the body performed in a test tube is non-living. सही बात है क्या? बिल्कुल गलत बात है, बिकॉज एक आइसोलेटेड मेटाबॉलिक रिएक्शन जो कि बाहर हो रही है बॉडी में, आउटसाइड द बॉडी हो रही है, अगर उसे हम परफॉर्म इन अ टेस्ट ट्यूब, वो एक लिविंग रिएक्शन बोलते हैं उसको। ये NCERT में लिखा हुआ है। मेटाबॉलिज्म है defining feature of living organism. सही बात है क्या? बिल्कुल सही बात है, मेटाबॉलिज्म डिफाइनिंग होता है दोस्त। Isolated metabolic reaction are living reactions. जो आइसोलेटेड मेटाबॉलिक रिएक्शंस होती हैं वो लिविंग होती हैं क्या? बिल्कुल सही बात है, NCERT की लाइन है। Isolated metabolic reactions are non living things. क्या वो नॉन लिविंग थिंग है? ये भी सही बात है, ये भी NCERT में दिया है। Cellular organisation is a defining feature. Answer is true. Tell all the defining features of living organisms. तीन होते हैं, पहला मेटाबॉलिज्म, दूसरा कॉन्शियसनेस और तीसरा सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन। बोलो भैया रिप्रोडक्शन क्यों नहीं होता? क्योंकि हर एक लिविंग ऑर्गेनिज्म रिप्रोडक्शन नहीं कर सकता, जैसे कि हमने अभी पता चला म्यूल्स और sterile worker bees. Most obvious and technically complicated feature on living organism is, क्या होता है? कॉन्शियसनेस, NEET में आ चुका है। Photo period affect reproduction in animals, true और फॉल्स? ट्रू एकदम। Only organism which is aware of himself is कौन? हम human beings, because it has क्या? Self consciousness. Properties of tissues are present in the constituent cells. सही बात है क्या? बिल्कुल गलत बात है, क्योंकि properties of tissue constituent cell के अंदर नहीं है, उनके इंटरेक्शन की वजह से। जो अगर अगले क्वेश्चन में पढ़ेंगे, properties of tissues arise due to interaction among the molecular component comprising the organelles. Interaction है वो जो लिविंग थिंग बना रहा है वहां पे, जो एक लिविंग का एक कैरेक्टर दे रहा है। Number of species known and described range between dash to dash million. कितने मिलियन होते हैं भैया? पहली बात तो मिलियन होते हैं, बिलियन होते हैं, मिलियन होते हैं। कितने? 1.7 से 1.8, ये NEET में आ चुका है। Agreed principle and criteria for plants are provided by ICBN. Animals are named by ICZN. Founder of taxonomy कौन है? कैरोलस लीनियस ने क्या दिया था? बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर दिया था दोस्त।
Biological names are generally in dash and written in dash. Generally in किसमें होते हैं? लैटिन में होते हैं और रिटन किसमें? इटैलिक्स में किए जाते हैं। Specific epithet start with a small letter. Answer is true. Classification is based on some easily observable characteristics. True और false? Answer is true. What is taxa? ये NCERT की लाइन याद रखना, ठीक है। Convenient categories use to study organisms. हमने कैटेगरी बना दी हर ऑर्गेनिज्म को डिवाइड करने की। तो जैसे आगे हम पढ़ेंगे wheat, human, animal, they are all taxa. True और फॉल्स? बिल्कुल सही बात है। जो भी कैटेगरीज हैं वो एक टेक्सा है। कुछ भी कैटेगरी हमने ले ली कि भैया लॉयन हो गया, तो उसके अलग अलग टाइप के लॉयन हो जाएंगे, तो लॉयन एक टेक्सा हो जाएगा जिसके अंदर खूब सारे अलग अलग टाइप के लॉयन हो जाएंगे। Basis of modern taxonomy studies are, पांच कौन कौन सी बेसिस है याद करेंगे। पहला एक्सटर्नल स्ट्रक्चर, दूसरा इंटरनल स्ट्रक्चर, तीसरा हमारा सेल स्ट्रक्चर, चौथा डेवलपमेंटल प्रोसेस और पांचवा ecological information. The process of classification is called, क्या बोलते हैं? Answer is taxonomy. Four process which are basic to taxonomy are, क्या होता है? पहला कैरेक्टराइजेशन, दूसरा आइडेंटिफिकेशन, तीसरा क्लासिफिकेशन एंड चौथा नॉमेनक्लेचर। याद कैसे रखते हैं? C I C N, C I C N करके याद रखते हैं। Earlier classification were on the basis of use of organism, जो यूज है उस हिसाब से क्लासिफाई करते थे, लेकिन बाद में पता चला ये गलत है, ये तुम्हारे लिए तो काम का है लेकिन एक्चुअली में ये गलत है, right. Systema means systematic arrangement of organism, सही बात है क्या? Answer is true. Linnaeus title of publication was Systema Naturae. Systematics take into account evolutionary relationship between the organism. Answer is completely true. The taxonomic groups are distinct biological entities and not merely morphological aggregates. Answer is true. Name the taxonomic categories from the highest to lowest. याद करेंगे kingdom, phylum, class, order, family, genus and species. Solanum genus include which three species? कौन कौन सी होती है? Nigrum, Melongena and tuberosum. Panthera include which three species? कौन कौन सी होती है? Yes, Leo, Tigris and Pardus. Potato scientific name क्या है? Solanum tuberosum. Brinjal scientific name Solanum melongena. मकॉय scientific name Solanum nigrum. Genus include क्या क्या इंक्लूड करता है? कैट्स इंक्लूड करता है। Families are characterized on the basis of dash and dash features of plant species. कौन कौन सी? वेजिटेटिव एंड रिप्रोडक्टिव, याद रखें बहुत इंपॉर्टेंट है। फैमिली सोलेनेसी कंटेन जेनरा, कौन कौन से तीन जेनरा हैं? Solanum, Petunia and Datura. Family of leopard is, leopard की family Felidae.
Felidae contain genus dash and dash. कौन कौन से जीनस होते हैं फिलिडी के अंदर? Panthera and Felis. Suffix of families dash in plants and dash in animals. तो फैमिली जब भी तुम देखोगे तो सोलेनेसी है ना, तो एसी आता है, आखिर में क्या आएगा? ए सी ई ए ई, याद रखेंगे ए सी ई ए ई। जबकि एनिमल्स में क्या आएगा जी? फेलिडी, कैनिडी, तो डी ए ई आएगा। Suffix of order is dash in plants, क्या होता है? पॉलीमोनियल्स, तुमने सुना होगा, तो ये ए एल से आएगा। Order Polemoniales contains family dash and dash based on dash characters. कौन कौन सी? Convolvulaceae and Solanaceae based on floral character. Carnivora is a order, सही बात है क्या? बिल्कुल सही बात है। It include family dash and dash, कौन कौन सी? Felidae and Canidae. Mammal contains order dash and dash, कौन से? Primata and Carnivora. As we go lower in taxa, number of common characteristics increase. Answer is true. Family and order of housefly क्या है? तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट टेबल है जो हर साल पूछी जाती है NEET में। मैं आपको दिखाऊंगा टेबल, बट अब पहले हम क्वेश्चंस करते हैं। फैमिली और ऑर्डर हाउसफ्लाई क्या है? फैमिली है हमारी हाउसफ्लाई की म्यूसिकडी, ठीक है, म्यूसिकिडी। और ऑर्डर क्या है? ऑर्डर क्या होगा जी? यस, ऑर्डर इज डिप्टेरा, ठीक है। Genus family order of wheat क्या है? तो वीट की बात करें तो जीनस पहले है इसका क्या? Triticum, family Poaceae and order Poales. Family and order of humans क्या है? तो ह्यूमन की अगर हम बात करें तो ऑर्डर क्या होता है? प्राइमेटा। फैमिली क्या होती है? Hominidae. Family and order of mango क्या है? तो मैंगो हमारा क्या होता है? मैग्नीफेरा इंडिका, राइट। उसकी फैमिली क्या होती है? एनाकार्डिएसी। और ऑर्डर क्या होता है? सेपेंडिल्स। ओके, चलिए डेफिनेशन ऑफ हर्बेरियम क्या होता है? हर्बेरियम क्या है? Is a store house of collected plant specimens that are dried, pressed and preserved on sheets. तीन चीजें याद रखना, ड्राइड होते हैं, प्रेस्ड होते हैं और प्रिजर्व्ड होते हैं शीट्स के अंदर। Dash is serve as a quick reference system in taxonomic studies. Very important answer is herbarium. Herbarium sheet carry label providing info about seven things. क्या क्या होते हैं ध्यान से सुनेंगे। पहला date and place of collection, ठीक। दूसरा English नेम, तीसरा लोकल नेम, चौथा बॉटनिकल नेम, पांचवा फैमिली, छठवां कलेक्टर का नाम, तुम्हारे जिले के कलेक्टर का नाम नहीं, तुम्हारा नाम जिसने कलेक्ट किया उसे, ठीक। तो ये डेट एंड प्लेस ये दो हो गए, बाकी हमारे, बाकी बचे पांच। What are botanical gardens? Botanical garden क्या है? They have collection of living plants for reference. Each plant label indicates its dash name and dash. कौन सा name? Scientific name and family. Kew is located in कहां पर? इंग्लैंड में। Name three famous botanical garden and where they are situated. कौन से हैं जी? पहला है हमारा क्यू जो कि इंग्लैंड में है, दूसरा इंडियन बॉटनिकल गार्डन जो कि औरा में है, इंडिया में, तीसरा नेशनल बॉटनिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट जो कि कहाँ पर है? लखनऊ में, इंडिया में।
In museums insects are preserved after dash dash and dash. क्या करते हैं हम इंसेक्ट के साथ बहुत बुरी हालत करते हैं बेचारों की, कलेक्टिंग करते हैं, किलिंग करते हैं एंड पिनिंग करते हैं। How are large animal preserve? Large animal को हम कैसे प्रिजर्व करते हैं? स्टफिंग करके, उनके अंदर भर देते हैं रुई। Museum have collection of skeletons of animals too. Answer is true. Zoological parks help us to learn about animals dash and dash. क्या चीज? पहला फूड हैबिट, दूसरा behaviour. Key is used to identify plant only. Answer is false. Plant animal दोनों में इस्तेमाल होता है। Key are based on dash generally in a pair called dash. Based on contrasting characters in a pair called couplet. Each statement in the key is called lead. Separate taxonomic keys are not required for each taxonomic category. Answer is false. Keys are dash in nature, analytical in nature, analytical. ठीक। Dash contain the actual account of habitat and distribution of plants of a given area. कौन कंटेन करता है? Flora. Manuals are useful for, किस चीज के लिए यूजफुल होता है? ये एक्चुअली एक बुक होती है जिसमें कि लिस्टिंग होती है एंड डिस्क्रिप्शन होता है plants of a particular area. एक पर्टिकुलर एरिया के प्लांट के बारे में लिस्टिंग होगी और उनका डिस्क्रिप्शन होगा। मोनोग्राफ कंटेन क्या करता है मोनोग्राफ में? It have info about any one taxon. एक पर्टिकुलर टेक्सॉन के, टेक्सॉन के बारे में इन्फो होगा। What is catalogue? Alphabetical arrangement of species. तो इसी के साथ आज का सेशन हमारा एंड होता है। पहला सेशन था, बहुत मजा आया तुम सभी लोगों के साथ। इसी के साथ डेली हम सेशन लेंगे इसी आठ बजे, ठीक है। और एक एक चैप्टर बिल्कुल रट लेंगे यार, मतलब रिवाइज मारेंगे ऐसे बढ़िया कि मज़ा आ जाएगा, ये मेरी गारंटी है। और इसी को फॉलो करते रहो यार, एक महीने का ये सीरीज़ है और इस महीने के एंड में तुम्हें, अगले महीने के एंड में तुम्हें ये समझ में आ जाएगा कि तुमने सबसे बेस्ट चीज़ को चुना था और जिसकी चीज़ को तुम फॉलो कर रहे हो वो तुम बहुत लकी हो कि तुम्हें उसके बारे में पता चल गया, क्योंकि मेरे से तो लोग यही कहते हैं। तो यार मिलते हैं फिर।